नमस्कार दोस्तों मैं डाक्टर रतनेश आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल बियने सुम्योपैथी पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कंबिनेशन चौदा मीजल्स इस कवा से होने वाले लाब इसके दोज और उपयोग के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही खास बहुत ही नालिजबुल है तो वीडियो को पूरा लास्त तक देखें और मेरे साथ चैनल पर बने रहें तर वीडियो सुरू करने से पहले इतनी वेदन चैनल पर नए हैं पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें साथी बेल आइकान को भी जरूर दबा लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहें दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं होम्योपैथिक मेडिस बायो कंबिनेशन 14 मीजल्स के बारे में दोस्तों होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कंबिनेशन 14 मीजल्स छीकाना आख और नाख से पतले पानी का स्राओ शरीर के तापमान में ब्रिद्ध बुखार और सिरदर्द में बहुत ही अच्छा काम करने वाली होम्योपैथिकी इब बेहदिफेट्ट्यू बायो कंबिनेशन मेडिसिन हैं दोस्तों यहदवा सर्दी जुखाम और खासी से राहत दिलाता है गले में खरास को कम करता है नाक से पीले बलगम के आबेग को भी कम करता है और आखों की लाली को दूर करता है इसके साथी साथ यहदवा संबंधित तच्छों के साथ होने वाले बुखार को भी ठीक करता है साथी यहदवा सिर्दर्द और बदंदर्द में भी आराम पहुचाता है दोस्तों इस दवा के कंटेंट पर ध्यान दें तो यहदवा कुलतीन बायो केमिक मेडिसिन फेरम फास 3X काली मियूर 3X और काली सल्फ 3X को मिला कर बनाई जाती है दोस्तों इस दवा के डोजो रूपियों की बात करें तो यह दवा बड़ों में चार गोली की मात्रा में दिन भर में 3-4 बार और बच्चों को इसकी आधी मात्रा में लेने की सलाह दी जाती है यह दवा होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कंबिनेशन 14 मीजल्स यस्बीयल कंपनी की 500 ग्राम के पैक में और इसका छोटा पैक 25 ग्राम का पैक 95 रुपै की कीमत में होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर आनलाइन प्लेट फार्म आनलाइन स्टोर्स पर आसानी से मिल जाएगी तो दोस्तों ये था होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कंबिनेशन 14 मीजल्स इस दवा से होने वाले लाब इसके डोज और उप्लोग से जुड़ी हुई बातें दोस्तों आसा है वीडियो आपको पसंद आया हो वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें जरूर बताएं अपने सुझाओ किसी सिकायत या समस्या को कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर पहुँचाएं वीडियो को लाइक करें अपने घर परिवार अपने हित्मित्र अपने फ्र माध्यम से भी जोड़ सकते हैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है दोस्तों होम्योपैथी के लाज और इससे जुड़ी समस्त जानकारियों के लिए आप हमारे दूसरे चैनल डाक्टर रपनेश कुमार सिंग पर जरूर विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है जो भी पस्पालक भाई इस वीडियो को देख रहे हैं वे हमारे एक अन्य चैनल बेटनरी होम्योपैथी जहां पर पसों के होम्योपैथी किलास से संबंधित समस्त जानकारी आपकी अपनी भासा हिंदी मे सहज और सरल रूप में दी जाती है उस चैनल पर भी जरूर विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर हमारा सपोर्ट करें लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी नए टाप के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहिं